पफैलोचीप जो बनाई गई है वो जिनोमिक्स के आदार पर बनाया गया है। जिनोमिक्स का मतलब हो गया कि जो मदर है उसका कितना दूद दे रही है और उसके जो संतान है यदि उससे ज़ादा दूद देती है तूँ उनके रिकार्ड एक साथ रखे जाते हैं। अगर पिता उस यार है और उसका बच्चा भी उतना ही उतिमान होगा. तो जिनोमिक्स के आधार पे यह तैकरना होता है कि उसके जो पूरवज हैं, पूरवज का जैसे उसकी नानी हो गई और जो पीछे के जो पूरवज हैं, उन में से कोई ऐसा रहा होगा गुड़ जो आने वाले एक्स्प्रेस हो गया.